Welcome to my S Y education for mission channel में आपका स्वागत है। देखेंगे यहाँ पर हम हिंदी से एमसीक्यूज वन लाइनर लेकर के प्रेजेंट है आपके सामने। तो पहला क्वेश्चन देखेंगे, क्रिया विशेषण किसे कहते हैं। तो क्वेश्चन पे चर्चा करने से पहले हम कहेंगे कि यदि आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जो है वीडियो बनती रहेगी यूपीटेट सीटेट सुपर टेट से रिलेटेड 2022, तो आपको ईजी से वीडियो मिल जाएंगे इसके नोटिफिकेशन। और मैं कुछ ही दिनों में अधिक से अधिक आप लोग कमेंट करिए, जैसे अधिक लोग जुड़ेंगे मैं शाम को रात में आठ बजे लाइव आना शुरू कर दूंगी, आपको अच्छे से अंडरस्टूड करवाऊंगी। अब चलिए देखते हैं क्रिया विशेषण किसे कहते हैं। जिन शब्दों जिन शब्दों में कलर चेंज कर लेते हैं एक सेकेंड, जिन शब्दों से जो है क्रिया की विशेषता का ज्ञान होता है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। यहाँ, वहाँ, अब तक, ये सारे क्या है, क्रिया की विशेषता को जो है ज्ञात होता है, इनसे उन्हें क्रिया विशेषण ही कहते हैं। अव्यय किसे कहते हैं, तो जिन शब्दों में जो है लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि जो है कारण कोई परिवर्तन नहीं होता है किसी भी कारणवश, तो उसे अव्यय कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अव्यय के सामान्यतः कितने भेद होते हैं, तो अव्यय के चार भेद होते हैं। पहले नंबर पे देखेंगे क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक। हिंदी में वचन कितने प्रकार के होते हैं, तो हिंदी में वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन बहुवचन होते हैं। वर्ण किसे कहते हैं, तो वर्ण जो है गाइस देखेंगे कि वह मूल ध्वनि जिनका जो है विभाजन नहीं हो सकता है उसे वर्ण कहते हैं। म, प, र, य, क आदि होता है। वर्णमाला किसे कहते हैं, तो वर्णमाला का जो है क्रमबद्ध समूह ही वर्णमाला कहलाता है। शब्द किसे कहते हैं, तो दो दो या दो से अधिक वर्णों के जो है मेल से जिनका कोई निश्चय जो है अर्थ निकलता है उन्हें जो है हम शब्द कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाक्य किसे कहते हैं, दो या दो से अधिक जो है अधिक शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। मूल स्वरों की जो है संख्या कितनी होती है, तो मूल स्वरों की संख्या जो है ग्यारह होती है। मूल व्यंजन की संख्या कितनी होती है, तो मूल व्यंजन की संख्या गाइस तैंतीस होती है। जो छत्री छत्री छ होता है, ध्वनि किसे किसके अंतर्गत आता है, तो संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आता है। त्र किन वर्णों के मेल से बनता है, तो त और र। जैसे क ख ग घ जो पढ़ा जाता है, क क ख ग घ ङ च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ढ न प फ ब भ म य र ल व ख स ह छ त्र ज्ञ। ठीक है गाइस, तो इस तरह आप अगर करोगे तो आपका ये रट्टा सही हो जाएगा। देखेंगे ट वर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है, मूर्धा होता है। ट ठ ड ढ मुंह थोड़ा से टेढ़ा करके बोला जाता है उसे मूर्धा कहते हैं।
फ का उच्चारण स्थान क्या होता है? तो दो चीज इसमें जो है स्पर्श करता है, दंत और ओष्ठ, दंतोष्ठ, ठीक है। प फ ब भ जैसे आप उच्चारण करेंगे तो आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि स ख स ह व्यंजन कहलाते हैं, ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। य र ल वा, इसका हम चार्ट आपको दिखाएंगे खुद सेल्फ मेड नोट्स के, तो आपको समझ में आएगा। य र ल वा व्यंजन क्या कहलाता है? अंतस्थ व्यंजन कहलाता है, य र ल वा, ठीक है। नेक्स्ट है क से म तक के व्यंजनों को जो है कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। घोष का अर्थ होता है नाद होता है। जिन ध्वनियों के उच्चारण में जो है श्वास जिह्वा के दोनों ओर से जो है निकल जाती है वो कहलाती है पार्श्विक। नेक्स्ट है अस्वर कहलाता है, विवृत स्वर कहलाता है। पश्च स्वर का क्या है? ई आ होता है। अग्र स्वर है ए है। स्र व्यंजन किन दो व्यंजनों से मिलकर के बना है? स और र से। ड ढ का व्यंजन वर्ण होता है मूर्धन्य उक्षिप्त व्यंजन होता है। ओम जो है ध्वनि के उच्चारण में स्वर का कौन सा रूप प्रकट होता है? तो लुप्त स्वर प्रकट होता है। सघोष वर्णों का सही वर्ग है ड ढ होता है। भ्रता का जो है भाववाचक शब्द क्या कहलाता है? भ्रातृत्व कहलाता है। भ्राता जैसे हिंदी को जो है संस्कृत में भाववाच्य हो जाता है। सीमा दौड़ती है जो है यह दौड़ती कौन सी क्रिया कहलाती है? तो अकर्मक क्रिया कहलाती है, जिसमें जो है कहाँ दौड़ रही ये चीज़ नहीं पता चल रहा है। तो अगर पता चलता कि सीमा रोड पे दौड़ती है तो सकर्मक क्रिया हो जाता गाइस। नेक्स्ट देखते हैं कि आशुतोष ने कहा कि मैं पढ़ूंगा, और इसमें कि मैं पढ़ूंगा क्या है? संज्ञा उपवाक्य होता है। सोना चांदी और तेल पानी किस प्रकार के संज्ञा शब्द हैं? तो द्रव्यवाचक हैं। कृपाण शब्द का जो है विलोम शब्द होगा दानी होगा। अनुराग का जो है विलोम शब्द क्या होगा? विराग होता है। भोगी का विलोम शब्द योगी होता है। कीर्ति का जो है कीर्ति का विलोम शब्द अपकीर्ति हो जाता है। स्थूल का विलोम शब्द होगा सूक्ष्म होता है। शीर्ष का विलोम शब्द होगा तल होता है। शोषक का जो है विलोम शब्द शोषित होता है। मृदु का जो है विलोम शब्द कटु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि कलुष का विलोम शब्द होगा निष्कलुष होता है। निर्दय का विलोम शब्द होगा सदय। निरोग में संधि है विसर्ग संधि होता है। निस्तेज में कौन सी जो है संधि है? तो विसर्ग संधि होती है। उज्ज्वल का जो है संधि विच्छेद होगा उत धन ज्वल होता है। वही शिकार का जो है संधि विच्छेद होगा वही प्लस जो है कार होता है, वही शिकार बराबर। चयन में कौन सी संधि होती है? तो अयादि संधि होती है। अन अन्वय में जो है कौन सी संधि होती है? तो गुण संधि होती है। सच्चिदानंद का जो है संधि विच्छेद होगा सत प्लस चित प्लस आनंद, सच्चिदानंद होगा बराबर। उन्नति का संधि विच्छेद उत प्लस नति उन्नति होता है। निर्धन में कौन सी संधि होती है? विसर्ग संधि होती है। सूर्य प्लस उदय का जो है संयुक्त शब्द है सूर्योदय होता है। किस युग को आधुनिक हिंदी कविता का जो है हरिद्वार कहा जाता है? तो भारतेंदु युग को कहा जाता है। द्विवेदी युग के प्रवर्तक कौन थे? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास कौन सा माना जाता है? तो भगवती माना जाता है। सन 1950 से पहले हिंदी कविता की किस कविता के रूप में जानी जाती थी? प्रयोगवादी कविता के रूप में जानी जाती थी। ब्रज भाषा का सर्वोत्तम कवि सूरदास को माना गया है। यादी काल के बाद हिंदी में जो है किस साहित्य का उदय हुआ? भक्ति साहित्य का उदय हुआ। निगूढ़ भक्ति काव्य के जो है मुख्य कवि हैं कबीरदास हैं। किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? भक्ति काल को कहा जाता है। हिंदी का यादी कवि किसे माना जाता है? तो स्वयंभू को माना जाता है। अधि आधुनिक काल का जो है समय कब से माना जाता है? तो उन्नीस सौ से माना जाता है। जयशंकर प्रसाद के सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी होती है? कामायनी है। बिहारी ने जो है क्या लिखे हैं? दोहे लिखे हुए हैं। कबीर किसके शिष्य थे? तो रामानंद के थे। पद्मावत महाकाव्य कौन सी भाषा में लिखी गई थी? तो अवधी में लिखी गई थी। चंपू किसे कहा जाता है? गद्य और पद्य मिश्रित रचनाओं को कहा जाता है। कालाधर जो है, कालाधर उपनाम से जो है कविता कौन से कवि लिखते थे? तो जयशंकर प्रसाद लिखते थे। रसनिधि किस कवि कवि का उपनाम था? तो पृथ्वी सिंह का था। प्रेमचंद्र के जो है अधूरे उपन्यास का नाम मंगलसूत्र था। हिंदी का जो है सर्वाधिक नाटककार कौन थे? जयशंकर प्रसाद थे। तुलसी कृति रामचरित मानस में कौन सी जो है भाषा का प्रयोग किया गया था? अवधीय भाषा का प्रयोग किया गया था। एकांकी के जन्मदाता कौन थे? तो धर्मवीर भारती थे। मीराबाई ने जो है किस भाषा से कृष्ण की उपासना की थी? तो माधुर्य भाव से की थी। रामचरित मानस के प्रधान रस शांत रस है। सबसे पहले जो है अपनी आत्मकथा हिंदी में जो है किसने लिखी थी? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखी थी। हिंदी कविता का पहला महाकाव्य कौन सा है? पृथ्वीराज रासो है। हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? तो उदंड मातंड है, उदंड मातंड है। हिंदी साहित्य की जो है प्रथम कहानी इंदुमती है। आंचलिक रचनाएं, आंचलिक जो रचनाएं किससे संबंधित होती है? तो क्षेत्र विशेष से संबंधित होती है। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? आदि काल की रचना है। हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को माना जाता है। कवि कालिदास अभिज्ञान शकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया था? राजा लक्ष्मण सिंह ने किए थे। पद्य पद्य जो होता है साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? पंद्रह भागों में बांटा गया है। कवि नरेंद्र शर्मा ने जो है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के निधन से प्रभावित होकर के कौन सी पुस्तक लिखी थी?
तो रक्त चंदन की रचना लिखी थी उन्होंने। नाट्य नाट्य शास्त्रकारों द्वारा जो है अमन्य रस कौन सा है? तो विभत्स अमन्य रस है। काव्य शास्त्र का जो है प्राचीनतम नाम क्या था? तो अलंकार शास्त्र था। रीति संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो आचार्य वामन थे। हिंदी में जो है काव्य शास्त्र के जो है प्रथम आचार्य कौन थे? तो केशवदास थे। साहित्य शब्द के किस शब्द से बना है? तो साहित्य शब्द से बना है। साहित्य, हिंदी साहित्य में जो है जीवनीय साहित्य का प्रारंभ कौन से युग में हुआ था? तो भारतेंदु युग में हुआ था। हिंदी भाषा के जो है साहित्य के लेखक कौन है? श्याम सुंदर दास है। मन मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, किसने कहा था? तो अरस्तु ने कहे हुए थे। भाषा किसे कहते हैं? मनुष्य अपने मानसिक विचारों को की जो है व्यक्ति के लिए जो है किस माध्यम का प्रयोग करता है वह भाषा कहलाता है। जिस माध्यम का प्रयोग करता है वह भाषा कहलाता है। भाषा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? भाषा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के भाष धातु से हुई है। सामान्यतः शब्दों में जो है हम भाषा लैंग्वेज को किस तरह से प्रयुक्त करेंगे? भाषा वह साधन है जिनके द्वारा मनुष्य अपने भावों एवं विचारों को जो है बोल कर या जो है लिख करके दूसरे या मनुष्यों तक पहुंचाता है। भाषा को मोटे रूप से कितने भागों में बांटा गया है? तो दो भागों में, लिखित भाषा, मौखिक भाषा होता है। अब ओरल और रिटेन होता है। हिंदी भाषा का जो है संबंध किस लिपि से होता है? देवनागरी लिपि से होता है। बोलने वाले की जो है संख्या की दृष्टि से हिंदी का विश्व में कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है। सूरदास के जो है काव्य किस भाषा में लिखा गया है? वज्र ब्रज भाषा में लिखा गया है। संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राज्य भाषा हिंदी और है देवनागरी लिपि होगी? तो तीन सौ तिरालीसवें अनुच्छेद में कहा गया है। नेक्स्ट हमारा सौवां क्वेश्चन है कि हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो सिंधु से हुई है। ये हमारा सौ क्वेश्चन की सीरीज कंप्लीट हुई। यहाँ पे देखेंगे सौ क्वेश्चन ही नहीं है, इसमें जो है पूरा डेढ़ सौ की एक सौ तीस की सीरीज थी। तो नेक्स्ट में लेकर के प्रेजेंट होते।